कभी तो इनके जो नेता हैं सुशील मोदी जी कहते हैं कि जब NDA में थे तो यही उसी समय ये पास हुआ था कि जातीय जनगणना होनी चाहिए। तो निश्चित तौर पे जो इंडिया गठबंधन के मांग है और जो विपक्षी लोग हैं उनको लगता है कि कम आंकड़ा करके पेश पेश किया गया है, तो केंद्र सरकार से बात करके वो जातीय जनगणना करा ले। निश्चित तौर पे ये जातीय जनगणना से पूरे NDA परेशान है और केंद्र के प्रधानमंत्री हो, होने के होने के नाते जितना वो झूठ बोलते हैं, शायद ही पूरे विश्व में कोई प्रधानमंत्री झूठ बोलता हो।
नमस्कार, HD News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। देश का पहला राज्य बिहार जिसने जातीय जनगणना कराकर रिपोर्ट को जारी कर दी है, लेकिन रिपोर्ट आने के बाद से ही राजनीति तेज है और कहा जा रहा है कि जो जातीय जनगणना बिहार में हुई है वो गलत है। हम इस पर ही बात करेंगे विस्तार से। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए RJD के राष्ट्रीय महासचिव Abhay Singh हैं, उनसे जानते हैं कि बिहार ने जो जातीय जनगणना के रिपोर्ट जारी किए हैं उसे अब गलत साबित किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि जातियों के आंकड़े को जो है वो छुपाने की कोशिश इस रिपोर्ट में की गई है। आपको क्या लगता है?
पहले तो सर्वप्रथम मैं बिहार में जातीय गणना हुई है, इसके लिए हमारे नेता माननीय लालू यादव जी, डिप्टी सीएम तेजस्वी जी और माननीय तेजस्वी माननीय नीतीश जी को बधाई देते हैं कि जिन्होंने जातीय गणना करके पूरे देश में भूचाल लाने का काम किया है। और उन्होंने इस उद्देश्य से कराया कि जो जो गरीब, जो तबका के हकमारी हो रही है, उस हकमारी को पूर्ति के लिए उन लोगों को माने योजना बना करके उन लोगों को लाभ दे, देने का काम करने के लिए ये जातीय जनगणना हुई है, जिससे जो इतनी विपक्षी पार्टियां हैं वो लोग जो है तरह तरह के भ्रामक बात बोल रहे हैं। अगर उनको लगता है कि जातीय जनगणना का आंकड़ा जो गलत पेश हुआ है तो ये केंद्र सरकार का अधिकार है, ये NDA के लोग बोल रहे हैं, तो केंद्र सरकार का अधिकार है कि जातीय जनगणना करने का। और पूरे इंडिया गठबंधन की मांग है कि जातीय जातीय गठ जातीय जनगणना होनी चाहिए। तो निश्चित तौर पे जो इंडिया गठबंधन के मांग है और जो विपक्षी लोग हैं उनको लगता है कि कम आंकड़ा करके पेश पेश किया गया है, तो केंद्र सरकार से बात करके वो जातीय जनगणना करा लें।
ठीक सर, एक सवाल एक सवाल और उठ रहा है कि जो जातीय जनगणना होती है वो जातियों को लाभ देने के नियत से कराई जाती है, लेकिन यहाँ पर राजनीति के उद्देश्य से कराया जा रहा है।
तो स, तो
इसके साथ ही पहले ये सवाल है और दूसरा सवाल है कि चिराग पासवान भी खुलकर सामने आकर कह रहे हैं कि अगर हम पासवान जाति की बात करते हैं, पिछड़ा जाति की बात करते हैं, तो उनके आंकड़ों को भी यहाँ पर घटाकर बताया गया है इस आंकड़े में।
देखिए, सबसे बड़ा चीज़ है कि निश्चित तौर पे ये जातीय जनगणना से
जाति को लाभ मिलेगा। हम्म।
पूरे NDA परेशान है।
हम्म।
ये लोग जो है, कभी तो इनके जो नेता हैं सुशील मोदी जी कहते हैं कि जब NDA में थे तो यही उसी समय ये पास हुआ था कि जातीय जनगणना होनी चाहिए। माने एक तरफ से जातीय गणना गणना का श्रेय भी लेना चाहते हैं और दूसरी तरफ जब जान जातीय जनगणना जो है प्रकाशित हुई है तो उस पर विवाद भी पैदा करने का प्रयास करते हैं। तो हमारा हमारा कहना है कि केंद्र में उनकी सरकार है और केंद्र में सरकार है, माननीय जो मोदी जी हैं, देश के प्रधानमंत्री, उनसे बात करके आप बात करके देश को, देश में जातीय जनगणना को करा ले। पूरे देश इंडिया गठबंधन का डिमांड है कि देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए।
चलिए, प्रधानमंत्री मोदी की आपने बात उठा दी तो इसी पर एक सवाल और लेते हैं कि दो दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्वालियर में इशारों इशारों में यह कहा है कि विपक्ष जो है वो जाति के नाम पर राजनीति कर रही है और जाति के नाम पर लोगों को डरा रही है, लोगों को भ्रमित कर रही है और यही वजह है कि आप लोग जाति के नाम पर सिर्फ लड़वाते हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को हम लोगों ने शुरू से कहा है कि ये जुमलेबाज पार्टी है और केंद्र के प्रधानमंत्री हो होने के होने के नाते जितना वो झूठ बोलते हैं, शायद ही पूरे विश्व में कोई प्रधानमंत्री झूठ बोलता हो। ये कह रहे हैं कि जातीय जात में बांटने की बात हो रही है, कभी कहते हैं कि ये लोग पार्टी जो पारिवारिक पार्टी बनाना चाहते हैं, पार्टी को लाभ, परिवार को लाभ देना चाहते हैं, कभी किस तरह तरह के भ्रामक बात बोलते हैं, जिसको हम राष्ट्रीय जनता दल के, के महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव होने के नाते पहले तो मैं इसका खंडन करता हूं कि प्रधानमंत्री को ऐसी ओछी बात नहीं बोलनी चाहिए, जिससे आज जो पूरे देश में जितनी बेरोजगारी है, जितनी महंगाई है, आज जब चुनाव आ रहा है तो कहते हैं कि उज्ज्वला योजना में और सौ रुपया, सौ, दो सौ रुपया घटा दिया जा रहा है।
तो ये तरह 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 का जो ये जुमलेबाजी पेश कर रहे हैं तो ये चुनाव के समय इनको याद आता है। और जब छत्तीसगढ़ में जाते कहते हैं कि मेरा है गरीब लोगों को, मगर जो बात हकीकत बात है कि इनकी इनका जो सोच है कि हम दो हमारे दो, मतलब कि प्रधानमंत्री या गृह मंत्री और अडानी अंबानी की सरकार चलाते हैं और दूसरी तरफ गरीब की बात करते हैं। ये कहीं से न्याय संगत नहीं है। ये बिल्कुल ही गैर जिम्मेदाराना प्रधानमंत्री हैं। ये कभी एक बात पर नहीं रहते हैं, अनेक तरह के जुमला जुमला पेश कर चुके हैं। इनका गृह मंत्री भी इनको कहे कि चुनावी जो है ये जुमला है।
तो बिहार में जातीय जनगणना के रिपोर्ट आने के बाद से पूरे देश भर में राजनीति तेज है। हमारे साथ इस वक्त बात कर रहे थे RJD के राष्ट्रीय महासचिव Abhay Singh, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि आईएनडीआईए घटक दल के सभी दल चाहते हैं कि देश में जनगणना होनी चाहिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें thehdnews।